अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? Welcome to our channel Bathul Bushra videos. और ये है जी पेन ड्राइव लगा हुआ मेरी भाई की शादी का जो है वो देख रहे थे हम टीवी पर, और साथ ही साथ तैयारी चल रही थी पकवान की। पकवान किस लिए इतनी सारी जो भी है वो सब तैयारी किस लिए है जी? तैयारी इसलिए है क्योंकि ये वीडियो चार पाँच दिन पहले का था और उस दिन था ख्वाजा Garib Nawaz kichhutti ki fathehadawat। और इस फातिहा के लिए इस बार पहली बार दावत हमारे घर में बनाई गई है, जो भी पचास साठ सत्तर लोगों के लिए दावत रखी गई थी और उसकी सारी तैयारी हमारे घर पे पहली बार चली है। इससे पहले भी हम आठ नौ साल से छठी की फातिहा में शामिल तो हो रहे थे, मगर ये दावत का जो भी सारी तैयारी है वो पहली बार हमारे घर में हुई है। चलिए जी, अब क्या-क्या बनाया है और बना रहे हैं दिखा देती हूँ आपको। यहाँ पे बन रही है भाजी, ये आंध्रा स्टाइल की खट्टी भाजी है। इसमें डलती है पालक, मेथी और अमड़े की भाजी, हरी मिर्च, बैगन, टमाटर और अदरक लहसुन का पेस्ट, कोतमीर का पेस्ट, इस तरह से बनती है। और दूसरी तरफ दाल चढ़ाई है, दालचे के लिए चने की दाल, टमाटर और बैगन डाल के ये चावल बन गए हैं जी हमारे दोपहर के लंच के लिए बघारे चावल। और यहाँ पे प्याज को भी स्लाइस कर लिया है, नीचे में कोतमीर का मसाला है और ये अदरक लहसुन का पेस्ट और खोपरे का पेस्ट, टमाटर को इस तरह से कट करके रख लिया है। सारी तैयारी हमारी लगभग पूरी हो गई है। और इधर है दालचे के लिए अमली का खट्टा और ये है जी पुदीना। और अब मैं नींबू को निचोड़ ले रही हूँ क्योंकि चावल में जाएंगे जी। देखिए दालचे के लिए दाल चढ़ाई थी, गल गई है, उसको घोट लिया है, मतलब मैश कर लिया है। उसके बाद इसमें जा रहा है खोपरे का पेस्ट, धनिया का पाउडर, धनिया पाउडर और मिर्ची पाउडर, नमक, अदरक लहसुन का पेस्ट, कोतमीर का पेस्ट और लास्ट में जी जाएगा ये इमली का खट्टा। इमली का खट्टा मतलब देख लिए हमको थिकनेस कितनी चाहिए और खट्टा कितनी चाहिए, इस तरह से देखकर डालेंगे। और हमने जल्द फास्ट करने के लिए इसमें ना गर्म पानी डाला था और गर्म पानी डाल के इसको अच्छे से पका लेंगे। पकाने के बाद बघार देंगे इसको प्याज और लौंग चकले से। और यहाँ जी भाजी पक गई है। इस तरह भाजी को घोटा जाता है, बस भाजी ख़त्म हो गई है। उस तरफ दालचा भी अंदर में बघार दिया है, वो भी ख़त्म हो चुका है। अब यहाँ चढ़ाया जा रहा है जी सालना, चिकन का सालना। फातिहा के लिए गोश्त का सालना अलग से पक चुका है, अब यहाँ पड़ रहा है चिकन का। और ये हैं जी बादशाह भैया, <laughs> इन्हीं के वजह से सारा पकवान हो रहा है यहाँ पर। हमने पहली बार इतने लोगों का पकवान किया था। देखिए जी, चिकन के सालने के लिए हमने यहाँ पर तेल को गरम कर लिया और प्याज को लाल कर लिया। उसके बाद सारा चिकन डालकर रोस्ट कर लिया, अच्छे से उसको पका लिया। और उसके बाद धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर, नमक, हल्दी सारा डाल के अच्छे से भून लिया। भूनने के बाद टमाटर डाला। टमाटर डाल के थोड़ी देर भूनने के बाद अब जी इसमें जा रहा है अदरक लहसुन का पेस्ट, कोतमीर का पेस्ट। और पहले इसमें धनिया पाउडर नहीं डाला था, अब डाला है धनिया पाउडर। पहले इसमें खाली मिर्ची और नमक हल्दी पड़ा था। अब जी अच्छे से भून लिया है, पका लिया है। अब जा रहा है जी नमक लास्ट में, और नमक डाल के इसमें खुद से ही इतना पानी छूट चुका है, हमने कुछ नहीं डाला। और चिकन पक गया था जी, तो उसको उतार के बाजू में रख दिया। अब यहाँ चल रही है फातिहा के लिए फिरनी की तैयारी। सोजी को इस तरह से भून लिया है। एक केजी की सोजी थी और तीन लीटर दूध को गर्म किया था। और इस तरह से जी घी को गर्म किया, ड्राई फ्रूट को रोस्ट किया और उसमें हमने डाल दिया दूध, जो हमने तीन लीटर दूध गर्म किया था, सारा दूध डाल दिया। एक के जी सूजी के लिए नौ लीटर दूध या पानी दोनों मिलके नौ, लगभग सारा नौ लीटर लगा था जी। और तीन के जी शक्कर, दो नारियल, इस तरह से तुरपा हुआ नारियल और इस सारे पानी और शक्कर को दूध को डाल के हमने अच्छे से पकाया। उसके बाद जी इस तरह से सूजी को ऐड किया, क्योंकि कुछ भी लम्स ना बने, कुछ भी घाटे ना बने, इसलिए एक जन डाले और एक जन ने हिलाया, क्योंकि काफ़ी सारी थी तो इसलिए। और लास्ट में जी इलायची का पाउडर डाल के पाँच मिनट के लिए पका लिया और उसको बाजू में उतार दिया। अब चल रही है जी तैयारी बघारे चावल के लिए। ये तो लगभग तीन चार घंटे लग गए थे हमने पकाने के लिए। आपको मैं जल्दी जल्दी बोल रही हूँ और जल्दी जल्दी बता रही हूँ। इसमें जी दो लीटर जितना तेल डाला है, दो पैकेट तेल और साथ ही हरी मिर्च और लौंग चकला ये सारा डाल के बघार लिया और प्याज को डाल के अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लिए। अब जा रहा है इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट और साथ ही कोतमीर का पेस्ट, कोतमीर और प्याज का पेस्ट है ये, ऑनियन का, कोतमीर और ऑनियन का पेस्ट। इस तरह से प्याज और सारा मसाला डाल के अच्छे से भूनने के बाद आप जा रहा है जी इसमें पुदीना, पुदीने को भी डाल के दो मिनट के लिए भून लेंगे। मसाला मसाला जल ना जाए इसलिए थोड़ा सा पानी मसाले के जो बर्तन था उसी का थोड़ा ऐड कर दिया है, मसाला जल ना जाए। और इसमें पानी को डाल के नमक जितना चाहिए उतना डाल के पानी को खोलने दिया और उसके बाद जी चावल भिगो के रख लिए थे हम। ये पंद्रह सेर चावल का देग है, पंद्रह सेर चावल हमने इसमें पकाए थे। और पानी जी इसमें ये वही रहता है, एक को दो जो लगता है, एक गिलास चावल है तो दो गिलास पानी लगता है। उसी तरह से एक किलो के लिए दो लीटर दो लीटर पानी लगा था। और यहाँ पे जी खाना भी पक चुका है। मैंने आज काफ़ी पास पास में बात की है। देखिए जी इधर खाना दम हो गया है तो हमने इस तरह से लास्ट में ना कपड़े को भिगा के जो ऊपर का लेयर रहता है वो भी अच्छे से दम हो जाए करके कपड़े को भिगा के इस तरह से इस पर ढक दिया था। और जी यहाँ पे खाना पक चुका है और सारी तैयारी हो चुकी है। और ये है जी दावत की जगह जो हम आठ नौ साल से जहाँ दावत कर रहे हैं, ये है हज़रत सैयद ख़ादर मोहिद्दीन शाह क़ादरी की दरगाह है ये। यहाँ पे ही ख्वाजा Garib Nawaz kichhutti ki fathehadawat होती है और ये दावत होती है। और यहाँ तक ही था जी आज का वीडियो। अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।